आपने हिंदी की अनेक कहानियाँ पढ़ी होंगी और यहाँ के हिंदी कथाकारों को भी पढ़ा होगा। आज हम चर्चा कर रहे हैं जापानी की सुप्रसिद्ध लेखिका तेत्सुको कुरोयानागी को। यूनिसेफ की सद्भावना राजदूत, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिन्हें मान्यता प्राप्त है, जापानी अभिनेत्री तेत्सुको कुरोयानागी का जन्म 9 अगस्त 1933 को जापान के टोक्यो के सुप्रसिद्ध वायलिन वादक, संगीत मर्मज्ञ मोरित्सुना कुरोयानागी के घर माता चो कुरोयानागी की कुक्ष में हुआ। इनके, जैसा मैंने आपको बताया, इनके पिता का नाम मोरित्सुना कुरोयानागी और माँ का नाम इनके जो है चो कुरोयानागी। प्राथमिक शिक्षा इनकी तोमयो में हुई। जिस विद्यालय का प्रत्येक बच्चा बाग के एक एक पेड़ को खुद के चढ़ने का पेड़ मानता था, वहाँ जो बगीचे थे तो एक एक पेड़ एक एक बच्चे के लिए निश्चित थे और उसी में वो बच्चे चढ़ा करते थे। तेत्सुको की पढ़ाई लिखाई टोक्यो कॉलेज में हुई। आप कियो विश्वविद्यालय की संगीत की छात्रा रही हैं। स्नातक स्तर की पढ़ाई के उपरांत अभिनय और टेलीविज़न मनोरंजन आदि का प्रशिक्षण आपने टोक्यो और न्यूयॉर्क में किया। वे जापानी अभिनेत्री के रूप में जापान प्रसारण निगम में भी कार्य की। इनका बचपन का नाम तोतो चांद था। रचनाएं जो हैं जापानी भाषा में लिखा गया उपन्यास तोतो चांद ये विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ है, जिसका अनुवाद याज्ञिक कुशवाहा जी ने किया। यह सृजनात्मक शिक्षा पर अमूल्य ग्रंथ है। स्कूली शिक्षा के भोगे हुए यथार्थ अनुभवों की जमीनी हकीकत को लेखिका ने स्वयं भोगा है, जिसका अनुवाद विश्व की अनेक भाषाओं में हुआ। इनका जो उपन्यास है तोतो चान का तो जिस विद्यालय में ये पढ़ती थीं उसी विद्यालय के समूचे जीवन को इन्होंने अपने उपन्यास में रखा है और जिस तरह का अनुभव इन्होंने पाया और जो ज़मीनी हकीकत है उसको लेखिका ने अपने उपन्यास में रखा है। धर्मार्थ कार्य के लिए प्रसिद्ध एशिया की प्रथम महिला है, जिन्हें यूनिसेफ में सद्भावना राजदूत जो है चुना गया। सन 1980 से 90 तक वे अनेक विकसित देशों में जाकर बच्चों की स्थितियों में सुधार हेतु प्रयास किया। एशिया और अफ्रीका में जाकर बच्चों की दयनीय स्थिति को सुधारने का इन्होंने बहुत प्रयास किया, जागरूकता का कार्य किया। बच्चों की सहायता के लिए अंगोला गईं, दो बार अमेरिका इनका जाना हुआ। इन्हें बहुत प्रसिद्ध शिक्षाविद के रूप में भी जाना जाता है। इन्हें जो सम्मान मिला है, जापान रिकॉर्ड अवार्ड, जापानी सांस्कृतिक प्रसारण पुरस्कार, ग्लोबल लीडरशिप की प्रथम प्राप्तकर्ता। सन 2003 में बच्चों के लिए विश्व शिखर सम्मेलन में अपनी सहभागिता देकर कीर्तिमान स्थापित किया। आपका साहित्य विश्व की अमूल्य निधि है। तोतो चान विश्व साहित्य की चर्चित कृति है। यह एक ऐसी अद्भुत स्कूल तोमोए और उसमें पढ़ने वाले बच्चों की कहानी है। वहाँ जो रेल के डिब्बे हैं वो बच्चों की कक्षाएं हुआ करती थीं और जो पेड़ होते थे स्कूल के बाग में लगे हुए, वे बच्चों बच्चे जो हैं उसी में खेला करते थे। इस अनोखे स्कूल के संस्थापक थे श्री कोबायाशी। लेखिका स्वयं इस स्कूल की छात्रा थी। उन्हीं के बचपन के अनुभवों पर आधारित पुस्तक तोतो चान का एक अंश है APURV ANUBHAV, जो आपके पाठ्यक्रम में है। इस औपन्यासिक अंश में दो पात्र हमारे सामने आते हैं, एक तोतो चान और एक यासुकी चान। यासुकी चान पोलियोग्रस्त था। तोतो चान ने यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ने का न्योता दिया। तो मो ये में हर एक बच्चा बाग के एक एक पेड़ को चढ़ने का पेड़ मानता था। तोतो चान का पेड़ मैदान के बाहरी हिस्से में कुहोनबुत्सु जाने वाली सड़क के पास था। बड़ा सा पेड़ था।
उसका तोतो चांद प्रायः खाने की छुट्टी के समय या स्कूल के बाद उस पर चढ़ा करती थी। वहाँ से सामने दूर तक ऊपर आकाश को या नीचे सड़क पर चलते लोगों को देखा करती थी। बच्चे अपने अपने पेड़ को निजी संपत्ति मानते थे। किसी दूसरे पेड़ पर चढ़ना हो तो उसके पहले पूरी शिष्टता के साथ कहते थे, माफ़ कीजिए, क्या मैं अंदर आ जाऊं? पूछना पड़ता था। यासुकी चान पोलियोग्रस्त होने के कारण न तो किसी पेड़ पर चढ़ पाता था और न किसी पेड़ को निजी संपत्ति मानता था। अब निजी संपत्ति वो तब माने जब वो पेड़ पर वो चढ़ सके। अब पोलियोग्रस्त होने के कारण वो पेड़ पर चढ़ नहीं पाता था। अतः तोतो चांद ने उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया था, पर इस बात को किसी को नहीं बताया, क्योंकि अगर बड़े सुनते तो ज़रूर डांटते कि यासुकी चांद को ये ले जा करके ये गिरा देगी, वो पेड़ पर चढ़ नहीं पाएगा। तो निश्चित रूप से जो बड़े हैं घर के वो उसको डांटते। घर से निकलते समय तोतो चांद ने माँ से कहा, यासुकी चांद के घर डेनेन चोफ जा रही है। चूंकि वह झूठ बोल रही थी, इसलिए उसने माँ की आँख माँ की आंखों से आंखें नहीं मिलाया, झांका भी नहीं, और अपनी नज़रें वह जूते के फीतों पर गड़ाए रही और जूते को बांधती रही। राकी उसके पीछे पीछे स्टेशन तक गया। अब ये बात बहुत सही है कि छोटे बच्चे किसी बात को छिपा नहीं पाते। तो राकी चूंकि रेलवे स्टेशन तक गया था तो जाने से पहले उसे सच बताए बिना तोतो चांद से नहीं रहा गया। जब तोतो चांद स्कूल पहुंची तो यासुकी चांद उसे मैदान में क्यारियों के पास मिला। गर्मी की छुट्टी के कारण सब सुनसान था, सूना पड़ा हुआ था। जैसे ही यासुकी चांद ने तोतो चांद को देखा, वह पैर घसीटता हुआ उसकी ओर बढ़ा। तोतो चांद उत्तेजित थी, एक उमंग थी, उत्साह था। उत्तेजना में वह ठिठियाकर हंसने लगी। उसे देखकर यासुकी चांद भी हंसने लगा। अब तोतो चांद यासुकी चांद को अपने पेड़ की ओर ले गई। उसके बाद वह चौकीदार के कमरे के पास रखी हुई सीढ़ी लेकर आ गई। वह जानती थी कि यासुकी चांद जो है पेड़ पर नहीं चढ़ पाएगा, तो वो सीढ़ी लेकर के आती है। चौकीदार के कमरे के पास एक सीढ़ी रखी हुई थी, उसे लेकर वो पहुंच जाती है। उसे तने से टिका दिया। वह फुर्ती से ऊपर चढ़कर सीढ़ी के कोने को पकड़ लिया और उसने पुकारा, अब ठीक है, ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। यासुकी चांद के पैर इतने कमजोर थे कि वह पहली सीढ़ी पर भी बिना सहारे के चढ़ नहीं पाया। इस पर तोतो चांद नीचे उतर आई और यासुकी चांद को पीछे से धक्का देने लगी। अब वो छोटी बच्ची वो भी थी और वह थोड़ा सा बड़ा था उससे उम्र में, लेकिन पोलियोग्रस्त होने के कारण हिलडुल तो पा नहीं रहा था वो। तो यासुकी चांद को पीछे से वो धक्का देने लगी। यासुकी चांद ने अपना पैर सीढ़ी पर से हटा लिया और निराश होकर सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तो तो चांद को पहली बार लगा कि काम इतना आसान नहीं है जितना वो सोच रही थी। वास्तव में उसकी हार्दिक इच्छा थी कि यासुकी चांद उसके पेड़ पर चढ़े, क्योंकि उसने उसको आमंत्रण दिया था, उसको बुलाया था। क्योंकि उसका कोई पेड़ नहीं था तो यासुकी चांद को उसने स्वयं आमंत्रित किया था। अब यासुकी चांद के मन में भी उत्साह तो था। तोतो चांद उसके सामने गई। उसका लटका चेहरा इतना उदास था कि तोतो चांद को उसे हंसाने के लिए गाल फुलाकर तरह तरह के चेहरे बनाने पड़े। जब वह नहीं चढ़ सका यासुकी चांद, तो तोतो चांद ने क्या किया, फिर वह चौकीदार के छप्पर की ओर दौड़ी, वहां से एक तिपाई लेकर के आ गई। तिपाई की ऊपरी सीढ़ी द्विशाखा तक पहुंच रही थी। द्विशाखा मतलब जहां पेड़ की दो शाखाएं निकलती हैं। उसने बड़ी बहन जैसी आवाज में कहा, देखो अब डरना मत, यह डगमगाएगी नहीं। यासुकी चांद ने घबराकर तिपाई की ओर देखा और फिर पेड़ की ओर देखा और निश्चय के साथ पांव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। उन दोनों को यह बिल्कुल भी पता नहीं चला कि कितना समय यासुकी चांद को ऊपर तक चढ़ने में लगा। सूरज का ताप उन पर पड़ रहा था, पर दोनों का ध्यान यासुकी चांद के ऊपर तक पहुंचने में रमा था। तोतो चांद उसका एक एक पैर सीढ़ी पर धरने में मदद कर रही थी। यासुकी चांद पूरी शक्ति के साथ जूझ रहा था। आखिरकार वह ऊपर पहुंच गया, पर अचानक सारी मेहनत बेकार लगने लगी। तोतो चांद तो सीढ़ी पर से द्विशाखा में पहुंच गई, पर यासुकी चांद को सीढ़ी से पेड़ पर लाने में हर कोशिश जो है वो बेकार रही। यासुकी चांद सीढ़ी में था, तोतो चांद की ओर ताकने लगा, देखने लगा। तोतो चांद की रुलाई छूटने की हुई। उसे दर्द हुआ, तोतो चांद को पीड़ा हुई कितनी मैंने मेहनत किया और इसके बाद भी ये ऊपर नहीं आ पा रहा है। उसने चाहा था कि यासुकी चांद को अपने पेड़ पर आमंत्रित कर तमाम नई नई चीज़ें दिखाए। दुखी तो हुई पर वह रोई नहीं। उसे डर था कि अगर वो रोने लगेगी तो यासुकी चांद भी रोने लगेगा, वह भी रो देगा। उसने यासुकी चांद की पोलियो से पिचकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में थाम लिया। उसके खुद के हाथ से वह बड़ा था, जबकि उंगलियां भी लंबी थीं। देर तक तो तो चांद उसका हाथ थामे रही। फिर बोली, तुम लेट जाओ, तुम्हें पेड़ पर खींचने की कोशिश करती हूँ। वह अपने नन्हे नन्हे हाथों से पूरी ताकत से यासुकी चांद को खींचने लगी। काफ़ी मेहनत मशक्कत के बाद दोनों आमने सामने पेड़ की दुशाखा पर थे। पसीने से तरबतर अपने बालों को चेहरे पर से हटाते हुए तोतो चांद ने सम्मान से झुककर कहा, मेरे मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। तोतो चांद ने सम्मान से झुककर कहा, मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। यासुकी चांद डाल के सहारे खड़ा था। कुछ झिझकता हुआ वह मुस्कराया। तब उसने पूछा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? एक वहाँ का ये मतलब नियम है, वहाँ की एक मर्यादा है कि लोगों को पूछना पड़ता है, तो बच्चों में ये संस्कार प्रारंभ से ही डाल दिए जाते हैं। उस दिन यासुकी चांद ने दुनिया की एक नई झलक देखी, जीवन में पहली बार, जिसे उसने पहले कभी नहीं देखा था। उसने खुश होते हुए कहा, मैं ऐसा होता है कि पेड़, ऐसा होता है पेड़ पर चढ़ना। खुश होकर के कहा, तो ऐसा होता है पेड़ पर चढ़ना। वे दोनों पेड़ पर बैठे बैठे गप्पें लगाते रहे। क्या यासुकी चांद बता रहा था कि मेरी बहन अमेरिका में है। उसने बताया है कि वहाँ एक चीज़ होती है टेलीविज़न। यासुकी चांद उमंग से भरा हुआ बता रहा था।
हमारी बहन कहती है, जब वह जापान में आएगी तो हम घर बैठे बैठे जो है सुमो कुश्ती देख सकेंगे। उस वह कहती है, टेलीविज़न एक डब्बे जैसा होता है, तो जब डब्बा हमारे जापान में आएगा तो हम घर बैठे सुमो कुश्ती देख सकेंगे। तो तो चांद के समझ में नहीं आया। वह सोच रही थी कि एक डिब्बे में पहलवान कैसे समा जाएंगे, उनका आकार तो बड़ा होता है। उस समय टेलीविज़न के बारे में कोई कुछ नहीं जानता था। दोनों पेड़ पर प्रसन्न दिखाई दे रहे थे। यासुकी चांद के लिए पेड़ पर चढ़ना प्रथम और अंतिम मौका था। यह है उपन्यास का कथानक। वास्तव में बच्चे भी कई बार ऐसे जोखिम भरे काम कर बैठते हैं जो बड़ों की कल्पना के बाहर होते हैं। तो तो चांद द्वारा पोलियो से ग्रस्त साथी यासुकी चांद को अपने पेड़ पर चढ़ाने का जोखिम भरा कार्य एक ऐसे APURV ANUBHAV की सृष्टि करता है जहां शब्द भी चूक जाते हैं। कहने सुनने से अधिक गहरी अनुभूति के स्तर पर उतरकर इन्हें महसूस करने की ज़रूरत होती है। इस उपन्यास अंश का की जो भाषा है सहज है, सरल है, बोधगम्य है। घटना प्रेरक और कुछ सोचने के लिए विवश करती है।